उत्तर भारत के एक कपल की बहुत ही मज़िदार स्टोरी है जो मैंने अपने पेरेंट से सुसुनी है वो पेश करता हूं वो वाकिया यह है कि एक मौलवी साहब थे जो करीब करीब 85-86 वरस के थे और उन्होंने चौथा निकाह अपना उन्होंने चौथी शादी उन्होंने की थी और निकाह होने के बाद जो उनकी पत्नी थी वो करीब वही 16-17 वरस की थी सोड़सी और जो गई अपना नई हर नई हर गई तो उसके बाद कभी आई नहीं तो लगतार खत लिखते रहे आती करते हैं बुलाबा भेजते रहे और ऐसा सेक्ड़ों हमाने चिथिया और पत नहीं आई हैं अंद में एक सर्जन को उन्होंने भेजा कि जाओ और उनके मने ससुराल आँ वहां से जाकर उनसे बेगम से कुछ लिखवा कर ले आओ तो जो बेगम ने जो पत्र लिखा उसी का कुछ नमुना पेश कर रहा हूं तो उन्हें संबोधित किया मेरे खूसट सौहर मेरे खूसट सौहर खुदा तुम्हे समझे सिकंदर पाताल से प्यासा आया लेकिन तुने अम्रित की दो-चार बुंदे अवस पी ली है जो मरने का नाम नहीं लेते हो हजारों ही जवान उठते जाते हैं लेकिन तुम तईया से मवजूद हो डंकू फीवर भी आया लेकिन तुम मुझो परताभी देते रहे हैजा ने हजारों को चट किया लेकिन तुमने हैजे को ही चट कर डाला वा पठे तुम वो चिकने घड़े हो जिस पर हजारों ही बूंद क्यों न पड़े लेकिन एक बूंद न थम सके मैं अपने बाप दादे को क्या कहूं मेरी गर्दन तो कूत चूरी से रेट डाली न तुमारे मूह में दाथ है न पेट में आथ है आखो की यह कैफियद है कि दीन में उंट नहीं सूझता और हाफिजे का यह हालत है कि अपने वालिद का भी नाम याद नहीं हाफिजा बोलता है ब्रेन का यह स्थिति है 86 वरस में कि तुमको अपने पिता जी का भी नाम याद नहीं है हाज में कई यह हालत है कि तोला भर सकंजवीन का सत्यानास किया और शाम तक खटी धकारे आ रहे हैं करने का मतलब सकंजवीन है युनानी में एक डाइजेस्टिव इंजाइन है और ज अधर आधा तोला भी ले लिजेगा तो सब पचा देगा और यह तोला भर सकंजवीन का सत्यानास किया और शाम तक खटी धकारे आ रहे हैं पर इसी तरह से बहुत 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 लबी कहानी है तो में किट लॉंग स्टोरी शॉर्ट तो पत्नी तो लिख दिया यह खत मिला इनको तो इनों ने उसका जवाब दिया मेरी छैल छेविली नादान बीबी तुम दूधो नहाओ और पूतो फलो और तुमें सोला चोकड़े आ सोला 32 चोकड़ियां हो और जब मैं दलान में कदम रखू तो सब लोंडे अब्बा आए अब्बा आए करके दोड़े यह सची वुना पेस्टया ताइक जह क्या कर दो दूता है